Hello friend, welcome to study news. आज हम इंडियन ancient history में पाषाण युग को विस्तृत से जानेंगे कि ये कब से शुरू होता है और इन युगों को किस आधार पर अलग अलग बांटा गया है। सो let us start. पाषाण युग इतिहास का वह काल है जब मानव का जीवन पत्थरों पर अत्यधिक आश्रित था, जैसे पत्थरों से शिकार करना, पत्थरों की गुफाओं में रहना और पत्थरों से आग पैदा करना। पाषाण युग को तीन भागों में विभाजित किया गया है: purapashan kaal, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पहला purapashan kaal. इस काल की शुरुआत 25 लाख BC से होती है और 10,000 BC तक ये काल माना जाता है। इस काल में मानव ने अपने जीवन का सबसे लंबा समय बिताया है। इस आधार पर इस काल को तीन भागों में बांटा गया है: पूर्व purapashan kaal, मध्य purapashan kaal और उच्च purapashan kaal. purapashan kaal में मानव पूरी तरह से आदि मानव की तरह रहता था, आखेट करता था, शिकार करता था और जंगलों में रहता था और खाद्य संग्राहक था, अर्थात भोजन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर भटकता था। इस काल में मानव को कृषि और पशुपालन की कोई जानकारी नहीं थी। इस काल में मानव हथियार क्वार्टजाइट ब्लेड पत्थरों से बनाते थे। अब उन महत्वपूर्ण स्थानों को जानते हैं जहां से purapashan kaal के साक्ष्य मिले हैं। पहला Adyampakkam (Tamil Nadu) और दूसरा हथनौर मध्य प्रदेश। यहाँ से मानव के खोपड़ी के पहले अवशेष का साक्ष्य मिला है। तीसरा भीमबेटका, यहाँ से सबसे प्राचीन चित्रकारी के साक्ष्य मिले हैं। चौथा मिर्जापुर, यहाँ से तीनों कालों के हथियारों का साक्ष्य मिला है। purapashan kaal में मानव ने आग की खोज की थी, जो मानव द्वारा पहला आविष्कार था। अब जानते हैं मध्य पाषाण काल के बारे में। इस काल की शुरुआत 10,000 BC से 4000 BC तक मानी जाती है। इस काल में मानव आखेट करते थे और भोजन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे, लेकिन मुख्य बात यह थी कि इस काल में मानव ने पशुपालन करना शुरू कर दिया था। मानव द्वारा पाला गया पहला पालतू जानवर कुत्ता था और इस काल में हथियारों के लिए माइक्रोलिथ और छोटे पत्थरों का प्रयोग किया जाता था। अब उन स्थानों के बारे में जानते हैं जहां से मध्य पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं। पहला चौपानी मांडो उत्तर प्रदेश और दूसरा सराय नहराय उत्तर प्रदेश। यहाँ से मिट्टी के बर्तनों के सबसे प्राचीन साक्ष्य मिले हैं। तीसरा बागौर राजस्थान और चौथा आदमगढ़ मध्य प्रदेश। यहाँ से सबसे पहले पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं। इस काल में मानव को आग के व्यवहारिक प्रयोग का ज्ञान हो गया था।
अब नौ पाषाण काल के बारे में जानते हैं। इस काल की शुरुआत दस हज़ार BC से एक हज़ार BC तक मानी जाती है। मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल एक संक्रमण काल था, मतलब दोनों काल एक साथ ही आगे बढ़े थे। इस काल में मानव कृषि और पशुपालन व्यवस्थित रूप से करने लगा था और लोग एक स्थान पर स्थायी रूप से रहने लगे थे। यहीं से समाज की स्थायी निवास व्यवस्था की शुरुआत हुई थी। इस काल में मानव स्लेट और हड्डियों के बने हथियारों का प्रयोग किया करता था। इसी काल के आसपास आधुनिक ज्ञानी मानव यानी होमोसेपियंस मानव का विकास हुआ था। अब जानते हैं उन महत्वपूर्ण स्थानों के बारे में जहां से नवपाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं। पहला बुर्जहोम और दूसरा गुफा कराल, ये दोनों जगह कश्मीर में स्थित है। यहाँ से गर्तवास यानी लोगों के गड्ढे में रहने के अवशेष मिले हैं और मानव के अवशेष के साथ कुत्ते के दफनाए जाने के अवशेष भी मिले हैं। तीसरा चिरौंत बिहार, यहाँ से मिट्टी के बर्तन और हथियारों के अवशेष मिले हैं। चौथा कोंडी हवा, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ से चावल के प्रथम प्रमाण मिले हैं। पांचवा मेहरगढ़, ये बलूचिस्तान में स्थित है। यहाँ से कृषि का पहला साक्ष्य मिला है और मानव ने नवपाषाण काल में पहिए की खोज की थी। अब कुछ इम्पोर्टेंट बातों को जानते हैं। मानव द्वारा प्रयोग में लाया गया पहला हथियार कुल्हाड़ी था और पहला पालतू जानवर कुत्ता और पहला प्रयोग में लाए जाने वाला धातु तांबा था। तो ये थी पाषाण काल से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.